भविष्य के सभी अध्यापक साथियों का सरकारी अध्यापक चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं आपका योगेश सर और मैंने आपको बताया था कि पर्यावरण अध्ययन में टॉप 50 क्वेश्चंस मैं आपके लिए लेकर आऊँगा। इससे पहले मैं 30 क्वेश्चंस को डिस्कस कर चुका हूं। ये हमारी चौथी वीडियो है और आज भी हम कुछ 10 ऐसे नए और बहुत ज़्यादा बेहतरीन प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। ये सारे प्रश्न आपके CTET, MPTET, UPTET में पूछे जाते रहे हैं, बार बार रिपीट होने वाले क्वेश्चंस हैं और आपको बहुत कुछ सिखा कर जाएंगे। तो चलिए फिर शुरुआत से लेकर सारे के सारे 10 प्रश्नों को आप देखिए और नीचे कमेंट्स करके बताइएगा कि आपके कितने सही हैं। चलिए देखिए, हमारे हैंड रिटन नोट्स हैं। आप हमारा Telegram ग्रुप नीचे ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां से क्लिक करके आप हमारे हैंड रिटन नोट्स भी पा सकते हैं। चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि यदि कोई बालक कक्षा में देर से आ रहा है तो आप किस से बात करेंगे? प्रश्न आपका बड़े ध्यान से सुनिएगा। कोई बालक कक्षा में लेट आता है तो आप सबसे पहले किस से बात करेंगे? उस बालक से बात करेंगे, उसके माता-पिता से बात करेंगे, उसके दोस्तों से बात करेंगे, उसके किसी घनिष्ठ मित्र से बात करेंगे। बताइए नीचे कमेंट्स करके अपना आंसर। एक बालक कक्षा में देरी से आता है तो आप सबसे पहले किस से बात करेंगे? चलिए आंसर मैं आपको बता देता हूं। इसका जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर 1 है। आप बालक से ही बात करेंगे। बालक की क्या समस्या है या बालक से ही जानने की कोशिश करेंगे। बालक की समस्या है, बालक से जानिए, उस समस्या का कारण का पता लगाइए, उसको हल करने की कोशिश करिए। तो सबसे पहले जो बात करेंगे, आप किसी से बात नहीं करेंगे। किससे बात करेंगे? बालक से बात करेंगे। 31 वाले का जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर 1 है। रेड डाटा बुक एक बुक है, पर्यावरण अध्ययन के क्षेत्र में बहुत ज़्यादा पूछी जाती है और पर्यावरण अध्ययन में एक बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण पुस्तक है रेड डाटा बुक। इसमें किसका विवरण शामिल किया जाता है? केवल संकटापन्न पादप का, केवल विलुप्त जीव जंतु का, केवल विलुप्त प्राय पक्षियों का, या फिर संकटापन्न पादप एवं जीव जंतुओं का? बताइए जो रेड डाटा बुक है उसमें किस चीज़ को मेंशन किया जाता है? चलिए आंसर मैं आपको बता देता हूं। इसका जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर 4 है। संकटापन्न जो भी जीव जंतु और पादप हैं उनको सबको लिखा जाता है रेड डाटा बुक में। जो जानवर खत्म होने की कगार पर हैं, जिनकी संख्या बहुत ज़्यादा कम है, उन सभी को लिखा जाता है रेड डाटा बुक में, याद रखेंगे। अगला प्रश्न देखिए, पर्यावरण संरक्षण के लिए कौन सी एजेंसी कार्य कर रही है? पूरे विश्व में पर्यावरण संरक्षण के लिए कौन सी एजेंसी कार्य कर रही है? नासा, यूएनओ, ग्रीन पीस या फिर चिपको? बताइए, नासा, यूएनओ, ग्रीन पीस या फिर चिपको? चलिए आंसर मैं आपको बता देता हूं। एक ग्रीन पीस करके संस्था है जो कि पर्यावरण के क्षेत्र में कार्य करती है।
ग्रीन पीस है, इसके अलावा यूएनईपी एक प्रोग्राम चलाया जाता है, एक संस्था है ग्रीन पीस जो कि पर्यावरण के क्षेत्र में कार्य करती है, एक प्रोग्राम है वो है UNEP, United Nations Environmental Programme, पर्यावरणीय कार्यक्रम है ये यूनाइटेड नेशंस का। तो ये बात आप याद रखेंगे, दोनों संस्थाओं के बारे में आप याद रखेंगे। पर्यावरणीय अध्ययन में शैक्षणिक भ्रमण का मूल्य उद्देश्य है। पर्यावरण के क्षेत्र में जब हम शैक्षणिक भ्रमण करवाते हैं बच्चों को, उसका उद्देश्य क्या है? बच्चों की ऊर्जा को विकसित करना, छात्रों के लिए अप्रत्यक्ष अनुभव, छात्रों के लिए प्रत्यक्ष अनुभव, छात्रों में समाजीकरण की भावना विकसित करना। बताइए, पर्यावरण के क्षेत्र में जब आप शैक्षणिक भ्रमण करवाते हो तो उस चीज़ का क्या मतलब है? बच्चों में ऊर्जा का विकास करना, अप्रत्यक्ष अनुभव कराना उनको, प्रत्यक्ष अनुभव कराना, या फिर समाजीकरण की भावना पैदा करना। चलिए आंसर है इसका option number three. Option number three यानी कि प्रत्यक्ष रूप से उनको अनुभव कराना, जो भी उनके आसपास चीज़ें मौजूद हैं, जो भी पर्यावरण में चीज़ें मौजूद हैं, उनका प्रत्यक्ष रूप से यानी कि वो खुद देखें उस चीज़ को, खुद टच करें, खुद महसूस करें, तो उस चीज़ का प्रत्यक्ष अनुभव करवाना शैक्षणिक भ्रमण का उद्देश्य होता है। चौंतीस वाले का जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर तीन है। यदि कोई बालक कक्षा में अभद्र व्यवहार करता है तो आप क्या करेंगे? आप एक टीचर हो, आप कक्षा में पढ़ा रहे हो, एक बालक अभद्र रूप से व्यवहार करता है, आप लोग क्या करोगे? उसके व्यवहार का कारण जानेंगे, उसे सही गलत का फर्क सिखाएंगे, ए और बी दोनों यानी दोनों चीजें करोगे, या फिर माता पिता से उसकी शिकायत करोगे? बताइए नीचे कमेंट्स करके, कोई बालक अभद्र व्यवहार कर रहा है तो उसके लिए आप क्या करोगे? इसका जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर थ्री है, ए और बी दोनों, यानी कि उसके व्यवहार का कारण जानेंगे कि क्यों वो ऐसा अभद्र व्यवहार कर रहा है, और उसे सही गलत का फर्क सिखाएंगे। दोनों कार्य आप करोगे। इस वजह से जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर तीन है। छात्रों की समस्याओं का समाधान करने के लिए आप क्या करोगे? छात्रों की कोई समस्याएं हैं, आप उसका समाधान करने के लिए एक टीचर हो, आप क्या करोगे? उसके साथ मित्रवत व्यवहार करेंगे, उसकी समस्याओं को ध्यानपूर्वक सुनेंगे, या फिर शिक्षक को रोचक रोचक बना रोचक बनाएंगे, जो भी आपकी टीचिंग है उसको रोचक बनाएंगे, या फिर इन सभी चीज़ों को करेंगे। छात्रों की जो समस्याएं आ रही हैं उनके समाधान के लिए आप क्या करोगे? चलिए आंसर मैं आपको बता देता हूं, इसका जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर फोर है। आप उनके साथ मित्रवत व्यवहार भी करना पड़ेगा आपको, जिससे आपको समस्या का पता लगा सक, लगा सकें। उनको ध्यानपूर्वक सुनना भी होगा, इसी से तो आप समस्या का पता लगाओगे। और अपने जो शिक्षण है, टीचिंग है, उसको भी आप रोचक बनाओगे, जिससे क्या है बच्चे उसमें रुचि उत्पन्न करें, अपनी रुचि जाहिर करें और वो अच्छे से पढ़ें। तो ये सारी चीज़ें आपको करनी होगी। 36 वाले का जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर 4 है। पर्यावरण अध्ययन की समस्याओं को हल करने के लिए एक शिक्षक क्या उपाय करेगा? कोई पर्यावरण अध्ययन की समस्याएं हैं, उनको हल करना है। समस्याएं किसकी हैं? पर्यावरण अध्ययन की। उसको हल करने के लिए आप क्या करोगे? आप एक टीचर हैं, आप अपने ऊपर मान के चलिए कि आप एक टीचर हैं और पर्यावरण अध्ययन की समस्याएं हैं, उनको आपको हल करना है, आप क्या करोगे? गृह कार्य की मात्रा में कमी कर दोगे, विषय वस्तु को नियोजित नियोजित करेंगे, यानी कि सुनियोजित, यानी कि प्रोजेक्ट एकदम पहले से ही उसको प्लान बना के जो चीज़ें इंप्लीमेंट करी जाती हैं उसको बोलते हैं नियोजित या फिर सुनियोजित, है ना। यहाँ पर छोटी की मात्रा और आएगी, नियोजित करेंगे, बालकों में रुचि उत्पन्न करेंगे या फिर ये सभी चीज़ें करेंगे। पर्यावरण अध्ययन आप बच्चे को पढ़ा रहे हो, उसमें कई सारी समस्याएं आती हैं पर्यावरण अध्ययन वाले सब्जेक्ट में, तो एक टीचर के तौर पर आप क्या करोगे? गृह कार्य की मात्रा में भी आपको कमी करनी पड़ेगी, ये भी सही है। विषय वस्तु को प्लान करके भी आपको पढ़ाना पड़ेगा। आप बालकों की रुचि भी जो पाठ्यचर्या है उसमें उत्पन्न करोगे, तो ऑप्शन नंबर 4 आंसर हो जाएगा, है ना, याद रखेंगे। पर्यावरण जागरूकता का सृजन कैसे किया जाता है? दोस्तों जो टॉप 50 क्वेश्चंस है वो मैं आपको करवा देता हूं जो आपके पेडागॉजिकल हैं। इसके बाद मैं आपको EVS के कंटेंट से क्वेश्चंस भी करा दूंगा। अगर आपने EVS की NCERT की क्लास 3, क्लास 4, क्लास 5 इन पांचों कक्षाओं की समरी मैंने एक ही वीडियो में करी है, तो उस वीडियो को भी आप जरूर देखिएगा। वो वीडियो को मैं इस वीडियो के एंड में लगा दूंगा, है ना। इस वीडियो से, इस वीडियो के खत्म होने से पहले 10-20 सेकंड पहले आपके सामने वो वीडियो आ जाएगी। पूरी एक घंटे की वीडियो है, उसमें मैंने कक्षा 3, कक्षा 4, कक्षा 5 जो NCERT की पुस्तक स्कूलों में पढ़ाई जाती है उसकी पूरी समरी डिस्कस कर दी है, है ना। तो वो आपके CTET के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। चलिए प्रश्न पढ़िए कि पर्यावरण जागरूकता का सृजन कैसे किया जाता है। पर्यावरण के प्रति आप जागरूक कर रहे हो लोगों को, उस चीज़ को आप कैसे सृजन करोगे, उसको कैसे क्रिएट करोगे? पर्यावरण के प्रति जागरूकता आप कैसे क्रिएट करोगे? तो अध्ययन के द्वारा, समूह वार्तालाप के द्वारा, भ्रमण द्वारा या फिर व्याख्यान द्वारा। तो सीधा सीधा क्वेश्चन है, इजी है। भ्रमण के द्वारा आप बच्चों को भ्रमण करवाओगे जिससे पर्यावरण के प्रति जागरूकता बढ़े बच्चों में। उनको अध्ययन से नहीं पढ़वा सकते आप। समूह वार्ता करके भी पर्यावरण के प्रति रुचि जो सृजन है उसका नहीं कर सकते, जागरूक नहीं कर सकते। अपना लेक्चर यानी कि व्याख्यान देकर भी बच्चों को पर्यावरण के प्रति जागरूक नहीं कर सकते। भ्रमण जो कि सबसे बेस्ट ऑप्शन रहता है पर्यावरण अध्ययन में। चलिए, श्यामपट्ट का प्रयोग होता है, एक ब्लैक बोर्ड है, उसका प्रयोग कब होता है, क्यों होता है और कहाँ होता है, बताइए। पाठ्य योजना की रूपरेखा लिखते समय, कठिन शब्दों को व्यक्त करते समय करने में, या फिर गृह कार्य देने में, या फिर ये सभी। आप ब्लैक बोर्ड का एक टीचर बन जाओगे तो ब्लैक बोर्ड का यूज आप कैसे करोगे? पाठ्य योजना जो है उसकी रूपरेखा लिखोगे ब्लैक बोर्ड पर, कठिन शब्द हैं उनको व्यक्त करोगे ब्लैक बोर्ड पर, जो होमवर्क है आप उनको वो भी दे सकते हो ब्लैक बोर्ड पर, आप क्या करोगे? तो इसका जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर फोर है, है ना। ये सभी चीजें कर सकते हो आप ब्लैक बोर्ड पर, श्याम पट पर ये सभी चीजें आप कर सकते हो। चलिए, समस्याग्रस्त बालक का पता लगाने की कौन सी विधि है? एक बालक है कोई, वो समस्या किसी समस्या से ग्रस्त है, उसका आप कैसे पता लगाओगे, वो कौन सी विधि है? देखिए, पहला ऑप्शन है क्रियात्मक शोध, क्रियात्मक शोध। दूसरा ऑप्शन है सेमिनार करोगे आप, तीसरा ऑप्शन है केस स्टडी करोगे, या फिर ये सभी। चलिए आंसर मैं आपको बता देता हूं, इसका जो सही जवाब है ऑप्शन नंबर थ्री है। आप केस स्टडी करोगे, किसी भी कंपनी की, कोई भी इंसान हो, कोई भी कंपनी हो, कोई भी हो, किसी के बारे में अगर आपको शुरुआत से लेकर एंड तक जानना है, उसका परफॉर्मेंस कैसा रहा, वो कहाँ पर सही है, कहाँ पर गलत है, सारी चीज़ें जाननी है तो आपको केस स्टडी करनी पड़ती है। तो किसी बालक की समस्या का आपको पता लगाना है तो उसकी भी आपको केस स्टडी करनी पड़ेगी, आपको उसकी केस स्टडी करनी पड़ेगी। केस स्टडी करोगे तो आपको सब कुछ पता लग जाएगा कि इसको शुरुआत से समस्या कहाँ पर आई है, किन किन चीज़ों में समस्या आ रही है, तो उसके लिए होती है केस स्टडी। याद रखेंगे। चालीस वाले का जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर थ्री है। तो दोस्तों ये कुछ और दस नए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे आपके EVS के। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक जरूर करना है, आपको शेयर जरूर करना है। पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और इसके बराबर में जो बेल आइकॉन है उसको ऑल पर सेट जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।